Hello friends, welcome once again. Here you learn kitchen vocabulary with examples. So let's get started. First word है काटना। काटना मीन्स काटना को बोलते हैं english में कट, चॉप या फिर स्लाइस। इसको एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। आलू काट दो, cut the potatoes, cut the potatoes. अब यूज करते हैं चॉप, यानी कि टमाटर को छोटा छोटा काट दो, इसको बोलेंगे chop the tomatoes, chop the tomatoes. उसके बाद आता है स्लाइस, खीरा काट दो, खीरा को हम स्लाइस में काटते हैं, slice the cucumber, slice the cucumber. छीलना, छीलना को english में बोलते हैं पील, पील मीन्स छीलना, जैसे कि आलू छीलो, peel the potatoes, peel the potatoes. पीसना, पीसना को बोलते हैं ग्राइंड, ग्राइंड मीन्स पीसना, जैसे कि मसाले पीसो तो ग्राइंड द स्पाइसेस। छानना, छानना दो तरीके का होता है, जैसे कि लिक्विड को छानते हैं उसको बोलते हैं स्ट्रेन। एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं, जैसे कि चाय छान दो, स्ट्रेन द टी। नेक्स्ट है जैसे कि पाउडर छानना, इसके लिए यूज होता है सिफ्ट, सिफ्ट मीन्स छानना, जैसे कि थोड़ा आटा छान लो, sift some flour, sift some flour. लगाना, फैलाना, चुपड़ना, इसको बोलते हैं स्प्रेड, स्प्रेड मीन्स लगाना, जैसे कि ब्रेड पर मक्खन लगाओ, spread butter on the bread. कूटना या फिर कुचलना, इसे क्रश या फिर पेस्टल बोलते हैं, जैसे कि लहसुन कुचल दो, क्रश द गार्लिक या फिर पेस्टल द गार्लिक। नेक्स्ट वर्ड है गूंथना या फिर मारना। गूंथना को बोलते हैं नीड, के एन ई ए डी, यहाँ पर के साइलेंट है, नीड मीन्स गूंथना, जैसे कि आटा गूंथ दो, knead the dough, knead the dough. लोई बनाना, make the dough ball, make the dough ball means लोई बनाना। लोइया बना दो, मेक द डो बॉल्स। बेलना, बेलना को बोलते हैं roll out, roll out means बेलना। एग्जाम्पल है मैं रोटी बेल रही हूँ, I am rolling out the chapatis, I am rolling out the chapatis. सेकना, सेकना को बोलते हैं बेक, बेक मीन्स सेकना। एग्जाम्पल है मैं रोटियां सेक रही हूँ, I am baking chapatis, I am baking chapatis. पलटना, पलटना को बोलते हैं फ्लिप, फ्लिप मीन्स पलटना, जैसे कि पराठा को पलट दो, फ्लिप द पराठा, या फिर रोटी को पलट दो तो फ्लिप द चपातीस।
फुलाना। फुलाना को बोलते हैं पफ अप। पफ अप। जैसे कि रोटी को फुलाना, मैं रोटी को फुला रही हूँ। I am puffing up the chapati. I am puffing up the chapati. उड़ेलना या फिर डालना, जैसे किसी चीज़ को डालते हैं उसको बोला जाता है पोर। पोर मीन्स डालना। पानी डालें, पोर द वाटर। घोलना। घोलना को बोला जाता है डिसॉल्व। डिसॉल्व मीन्स घोलना। एग्जाम्पल है, गर्म पानी में तीन चम्मच पाउडर घोल दो। Dissolve three spoons of powder in warm water. मिलाना। मिलाना को बोला जाता है मिक्स। मिक्स मीन्स मिलाना। आटे में नमक मिला लो। Mix the salt into the flour. Mix the salt into the flour. फेंटना। फेंटना को बोला जाता है विस्क या फिर वीप। दोनों वर्ड यूज होता है, विस्क या फिर वीप मीन्स फेंटना। दही को फेंट लो। Whisk the curd. Whisk the curd. जैसे कि अंडे फेंट दो। Whisk the eggs. Whisk the eggs. मथना। मथना को बोला जाता है चर्न। चर्न मीन्स मथना। वह मक्खन बनाने के लिए क्रीम मथ रही थी। She was churning cream to make butter. She was churning cream to make butter. मसलना मीन्स मैश। मैश मीन्स मसलना। जैसे कि उबले हुए आलूओं को मसल दो। Mash the boiled potatoes. Mash the boiled potatoes. पिघलाना। मेल्ट। मेल्ट मीन्स पिघलाना। चॉकलेट को पिघला लो। Melt the chocolate. चलाना, इसकी english है स्टर। स्पेलिंग है एस टी आई आर, लेकिन बोलते क्या है स्टर। एग्जाम्पल है, एक चम्मच नमक डालकर चला दो। Add one teaspoon of salt and stir. कद्दूकस करना या फिर घीसना, इसको बोला जाता है ग्रेट। गाजर को कद्दूकस कर लो। Grate the carrots. Grate the carrots. निचोड़ना। स्क्वीज। स्क्वीज मीन्स निचोड़ना। एग्जाम्पल है नींबू निचोड़ दो। Squeeze the lemon. Squeeze the lemon. तलना। तलना की english है फ्राई। फ्राई मीन्स तलना। जैसे कि लहसुन तल लो। Fry the garlic. उसके बाद है, अब फ्राई करते हैं तो पहले गहरे तेल में तलते हैं या फिर हल्के तेल में। तो गहरे तेल में तलना यानी कि डीप फ्राई। कम तेल में तलना यानी कि शैलो फ्राई। शैलो फ्राई। भूनना। भूनना की english है रोस्ट। बैगन भून लो। Roast a brinjal.
भूनना, जैसे कि कुछ काजू भून लो, रोस्ट सम कैश्यूज। रोस्ट का यूज़ हम जैसे डायरेक्ट आंच में भूनते हैं उसके लिए करते हैं, या फिर बिना तेल के भूनते हैं उसके लिए करते हैं। उबालना, बॉयल मीन्स उबालना। दूध उबाल दो, बॉयल द मिल्क। छिड़कना या फिर बुरकना, स्प्रिंकल। स्प्रिंकल मीन्स छिड़कना या फिर बुरकना। इस पर थोड़ा नमक बुरक दो, sprinkle some salt on it. छौंकना या फिर तड़का लगाना, इसे बोला जाता है सीजन। सीजन मीन्स छौंकना। जैसे कि दाल को छौंक दो, season the pulse, season the pulse. जमाना, जमाना को english में बोला जाता है सेट। सेट मीन्स जमाना। जैसे कि दही जमा दो, set the curd, set the curd. डुबोना, डिप मीन्स डुबोना। ब्रेड को दूध में डुबो दो, dip the bread in the milk, dip the bread in the milk. उफनना, उफनना की english है boil over. Boil over means उफनना। दूध उफन कर बह रहा है, the milk is boiling over, the milk is boiling over. भिगोना, सोक मीन्स भिगोना। चावल भिगो दो, soak the rice, soak the rice. बीनना, pick over, pick over means बीनना। वह चावल बीन रही थी, she was picking over the rice, she was picking over the rice. सजाना, सजाना की english है गार्निश। गार्निश मीन्स सजाना। करी को धनिया पत्ती से सजा दो, garnish the curry with coriander leaves, garnish the curry leaves coriander leaves. ढकना, ढकना की english है कवर। कवर मीन्स ढकना। एग्जाम्पल है कढ़ाई को ढक दो, cover the pan, cover the pan. चलिए ये रही आपके लिए क्विज। इनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, इनके english मीनिंग। अगर आपको इनका english मीनिंग पता नहीं है, यानी कि आपने वीडियो को ध्यान से नहीं देखा, तो वीडियो को ध्यान से देखिए और इनके मीनिंग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में ढेर सारी वोकैब्स एंड एग्जाम्पल के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।